नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सत्यम। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। जिले भर में दिखा बैंक बंदी का असर, 300 करोड़ का कारोबार प्रभावित, कर्मियों ने जमकर किया प्रदर्शन। bhagalpur में शनिवार से शुरू होगा 2 दिवसीय अंगिका महोत्सव, देश भर के शिक्षाविद और धार्मिक गुरु करेंगे शिरकत। जिलाधिकारी प्रणब कुमार ने सरकारी योजनाओं की गिनाई उपलब्धि, कहा जल्द मिलेगा शहरवासियों को जाम से निजात। Banka पुलिस को मिली बड़ी सफलता, 115 किलो गांजा के साथ 3 तस्कर गिरफ्तार। और Munger पुलिस ने प्रॉपर्टी डीलर के घर मारा छापा, भारी मात्रा में अवैध हथियार और गोली बरामद। अब समाचार विस्तार से। अपनी मांगों के समर्थन में बैंक कर्मियों की 2 दिवसीय हड़ताल शुक्रवार से शुरू हो गई। हड़ताल के पहले दिन बैंक कर्मियों ने United Forum of Bank Unions के बैनर तले जमकर प्रदर्शन किया और मांग पूरी नहीं होने तक आंदोलन जारी रखने की बात कही। bhagalpur में UFBU एवं IBA के आह्वान पर संगठन से जुड़े पदाधिकारी और कर्मचारी धरना पर बैठे रहे और सरकार की नीतियों की निंदा की। UFBU के संयोजक अरविंद कुमार रामा ने कहा कि 11वां द्विपक्षीय वेतन समझौता वार्ता विफल होने के कारण United Forum of Bank Union ने राष्ट्रव्यापी हड़ताल का निर्णय लिया है। वहीं SBI के जोनल सचिव अरुण कुमार सिंह ने कहा कि हड़ताल के दौरान जिले भर की सभी शाखा बंद है। बैंक कर्मियों ने SBI zonal कार्यालय के सामने ताली बजाकर प्रदर्शन किया। साथ ही पेंशन पुनरीक्षण, 5 दिवसीय बैंकिंग एवं पारिवारिक पेंशन में सुधार की मांग की। बंदी में Union Bank, UCO Bank, United Bank, Cooperative Bank, Gramin Bank समेत कई बैंक के अधिकारी और ऑफिसर शामिल हुए और बैंक में ताला लगाकर सरकार के विरोध में नारे लगाए। इधर बैंकिंग सेवा बाधित रहने से bhagalpur में 350 करोड़ रुपए से अधिक का व्यापार प्रभावित हुआ है। यूनियन बैंक के बालकृष्ण पोद्दार, कुंदन कुमार और राशिद अनवर ने कहा कि सरकार का अड़ियल रवैया बरकरार रहा तो मार्च में अनिश्चितकालीन हड़ताल किया जाएगा। वहीं राधा रानी सिन्हा रोड में बैंक कर्मियों ने बैनर तख्ती लेकर विरोध प्रदर्शन किया। पटेल बाबू रोड, खलीफाबाग चौक समेत कई स्थानों पर बैंककर्मी सड़क पर दिखे। इस दौरान ATM बंद रहने से आम लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। बिहार झारखंड AGS के डॉक्टर राजेश झा, TP Ghosh, AP Singh समेत सैकड़ों की संख्या में बैंक कर्मियों ने 2 दिवसीय हड़ताल को सांकेतिक हड़ताल बताया। आइए हम आपको दिखाते हैं हड़ताल को लेकर बैंक अधिकारी और कर्मियों ने क्या कुछ कहा।
केंद्र सरकार और वित्त मंत्रालय एवं IBA के अड़ियल रवैये के कारण समस्त राष्ट्रीयकृत बैंकों के अधिकारी एवं कर्मचारियों को मजबूर होकर आज दिनांक 31 JANUARY और 1 फरवरी को राष्ट्रव्यापी हड़ताल पर जाना पड़ा, जिसका मुख्य मुद्दा ये है कि हमारा वेतन समझौता पिछले करीब करीब 30 महीने से लंबित है, जिस पर उनका कोई ध्यान नहीं जा रहा है।
1 नवंबर 2017 से हम लोग का वेतन समझौता लंबित है। आप सोच सकते हैं कितना दिन हो गया, जबकि सरकार ये कह रही थी कि हम समय से कर देंगे और जब से लंबित है तब से वेतन मिलना शुरू हो जाएगा, आपका बढ़ा हुआ वेतन। शुरुआत उसने 2% से किया। ये अपने आप में माने बहुत ही दुखद है कि 2% से कोई निगोशिएशन का शुरुआत हुआ। 13 जनवरी को हम लोग का वार्ता था, उसमें 0.25 का उन्होंने ग्रोथ दिया, वो भी शर्मनाक था।
1 नवंबर 2017 से बैंक कर्मियों के वेतन वृद्धि का प्रस्ताव सरकारी एजेंसियों के पास लंबित है। भारत सरकार और भारतीय बैंक संघ IBA जिसे कहते हैं, उनकी हठधर्मिता, उनकी जिद और उनके उपेक्षापूर्ण निर्णय के कारण, रवैये के कारण 2.25 साल बीत जाने के बाद भी बैंक कर्मी अपने वाजिब वेतन से मरहूम हो रहे हैं। हम लोगों ने यह मांग लंबे समय से उठाई बैंक के संगठनों ने, लेकिन सरकार का कोई रुख कहीं से भी लचीलापन नहीं दिख रहा है। बाध्य होकर के।
हम लोग का डिमांड वेतन समझौता लेके है, जो पिछले 24 महीना से हम लोग उससे वंचित हैं। अगर ये डिमांड जल्द से जल्द पूरा नहीं हुआ तो हम लोग इसी तरह अनडेफिनिट स्ट्राइक और अनडेफिनिट स्ट्राइक पर जाते रहेंगे। ये तो अभी 2 दिन का स्ट्राइक है, इसके बाद फिर 3 दिन का देंगे, फिर उसके बाद अनडेफिनिट पर।
bhagalpur के वृंदावन भवन में शनिवार से 2 दिवसीय अंगिका महोत्सव का शुभारंभ होगा। कार्यक्रम का उद्घाटन शिक्षाविद पूर्व कुलपति डॉक्टर रामाश्रय यादव करेंगे। शुक्रवार को 2 दिवसीय कार्यक्रम को लेकर तैयारी अंतिम चरण में दिखी। अंगिका महोत्सव में देश भर के अंगिका प्रेमी, शिक्षाविद, राजनेता और कई धार्मिक गुरु शिरकत करेंगे। कार्यक्रम के दौरान अंगिका से जुड़े ऐतिहासिक विरासत पर चर्चा होगी। साथ ही अंगिका के उत्थान और विकास को लेकर कई तरह के प्रोग्राम होंगे। अंगिका महोत्सव में इस बार क्या खास होगा, इसको लेकर संयोजक गौतम सुमन, डॉक्टर अमरेंद्र, वरिष्ठ पत्रकार प्रसून लतांत और अंगिका से जुड़े लोगों से बात की हमारे संवाददाता सैयद इनामुद्दीन ने।
2 दिनों तक चलने वाले अंगिका महोत्सव में कई तरह के कार्यक्रम होंगे, क्या क्या कार्यक्रम होगा ये बात कर लेते हैं।
ई खाली महोत्सव नहीं बल्कि अंगिका साहित्यकार, अंगिका कवि, अंगिका भाषी का महाकुंभ bhagalpur के तिलका मांझी रो ई वृंदावन भवन में कल्हे से आयोजित छै। एकरा में हमें लोक नृत्य झिझिया, गोदना आरू जट जटिन के लोक नृत्य के प्रस्तुति करबेबै। ओकरो बाद जे छै सती बिहुला, बाबा विशु राउत, पोंगा पंडित, मरसटका भात के नाटक का मंचन होते, कवि सम्मेलन होते, विचार गोष्ठी होते, चर्चा परिचर्चा होते। उद्घाटन सत्र में स्वामी आगमानंद जी महाराज, पूर्व कुलपति डॉक्टर रामाश्रय यादव जी, मुख्य अतिथि के रूप में हमरा बीच आबि रहलो छै गोड्डा से विधायक अमित मंडल जी, देवघर के विधायक नारायण दास जी, पूर्व विधायक महागामा के राजेश रंजन जी, औरैया हाट के पूर्व विधायक प्रशांत मंडल जी, एमएलसी हमरो डॉक्टर NK Yadav ji, तमाम राजनेता से लेकर साहित्यिक, सामाजिक और व्यावसायिक, आध्यात्मिक क्षेत्र के लोग यहाँ सब जुटते और वो अपनो आवाज के यहाँ से लेकर के दिल्ली तक पहुँचाने का एक प्रयास करते कि वो दिल्ली तक जाकर के हमरो आवाज पहुँचा और हम संविधान को अष्टम अनुसूची में शामिल हो।
तो इस महोत्सव में अंगिका की जो मांग है वो राष्ट्र स्तर तक जाएगी, और क्या उद्देश्य होगा इस कार्यक्रम के जरिए, सर आप बताइए।
उद्देश्य के लिए सबसे जबरदस्त है कि अंगिका महोत्सव में निर्णय लिया जाएगा और राजनेताओं से ये प्रार्थना रहेगा कि इसकी पढ़ाई शुरू हो जाए प्राइमरी से, अंगिका का प्राइमरी से लेकर के पीजी तक। अभी तो पीजी में हो रहा है पढ़ाई, विश्वविद्यालय में एमए स्तर में पढ़ाई है, लेकिन प्राइमरी स्कूल से पढ़ाई नहीं है। इसका प्राइमरी स्कूल से लेकर के प्राइमरी स्कूल, मिडिल स्कूल, इसका सेकेंडरी, फिर कॉलेज में बीए तक, इसमें ऑनर्स, ये सब की पढ़ाई का निर्णय लिया है।
देखिए, अब हम जिस दौर में गुजर रहे हैं उस दौर में सब लोग आकाश पे फुनगी पे चढ़ के नाच रहे हैं और वहाँ से गिरेंगे तो बचेंगे नहीं। इसलिए समय आ गया है कि हम जड़ों की तरफ लौटें और हमारी जड़ें जो है हमारी मातृभाषा में है। मातृभाषा में बहुत तरह के शब्द भी सुरक्षित हैं, संग्रहित हैं, संकलित हैं। हमने जो है उन सब शब्दों को अपने जीवन के व्यवहार में लाना शुरू कर दिया है जिन शब्दों का चालू अर्थ हम जानते हैं, उसके गहरे अर्थों को नहीं जानते।
तो 2 दिनों तक चलने वाले अंगिका महोत्सव में कई तरह के कार्यक्रम होंगे और महोत्सव के दौरान जो अंगिका भाषा है उसको संविधान के 8वीं अनुसूची में शामिल किया जाए, इसकी भी मांग उठेगी। और आप देख रहे थे कि किस तरह से अंगिका महोत्सव को लेकर के तैयारी की जा रही है। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन सुमित के साथ सैयद इनामुद्दीन, silk TV bhagalpur.
Bhagalpur जिलाधिकारी प्रणब कुमार ने शुक्रवार को समीक्षा भवन में प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। इस दौरान डीएम ने सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं की जानकारी दी। डीएम ने लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान, प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम समेत कई प्रकार की योजनाओं की उपलब्धि बताई। डीएम प्रणब कुमार ने कहा कि bhagalpur वासियों को जल्द ही जाम से निजात मिल जाएगा।
लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के अंतर्गत हम लोग पहले ही 100% ODF declared हैं और प्रोत्साहन राशि का भुगतान लगातार एक अभियान चलाकर किया जा रहा है और अब 100 में 75 से भी अधिक लोगों को 75.19% भुगतान किया जा चुका है। शेष राशि का भुगतान फरवरी माह तक समाप्त कर लिए जाने का लक्ष्य प्रखंड विकास पदाधिकारियों को दिया है कि प्रत्येक दशा में फरवरी माह के अंत तक 100% लोगों को लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के तहत भुगतान कर दिया जाए। जाम से निजात के लिए हम लोगों के द्वारा प्रयास किया जा रहा है और इसके लिए गृह विभाग से अतिरिक्त होम गार्ड का सैंक्शन मांगा गया था, जो कि अतिरिक्त होम गार्ड का सैंक्शन हम लोग को प्राप्त हो गया है। 150 अतिरिक्त बल जिले को प्राप्त हुए हैं अभी 2 दिन पहले, तो इन अतिरिक्त बलों को भी हम लोग लगाएंगे। लेकिन निश्चित रूप से फरवरी महीने में जाम की समस्या हो सकती है, क्योंकि 50,000 से भी अधिक इंटर के 50,000 के आसपास इंटर की परीक्षार्थी जो रहेंगे, करीब 40,000 परीक्षार्थी हैं और उनके साथ और गार्जियंस भी रहते हैं, तो ये अतिरिक्त भीड़ यहाँ आएगी। और जो आदमपुर में रोड बन रहा है उस निर्माण एजेंसी को भी हम लोगों ने कहा है कि उस रोड को खासकर चौराहे के पास जल्दी क्लियर करें, तो 12 तारीख तक उनके द्वारा भरोसा दिया गया है कि वो काम समाप्त करेंगे। तो फिर भी अतिरिक्त पुलिस फोर्स को लगाकर इस जाम की समस्या से हम लोग निजात पाने का प्रयास करेंगे।
Banka पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए गांजा की तस्करी कर रहे 3 तस्कर को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए तस्करों के पास से पुलिस ने 115 किलो गांजा बरामद किया है, जिसकी अनुमानित कीमत 20 लाख रुपए बताई जा रही है। Banka एसपी अरविंद गुप्ता ने बताया कि उड़ीसा से गांजा की तस्करी कर खगड़िया ले जाने की गुप्त सूचना मिली थी, जिसके बाद बौंसी थाना अध्यक्ष राजेश कुमार यादव के नेतृत्व में तस्करों को पकड़ने के लिए जाल बिछाया गया। इस दौरान झारखंड की ओर से आ रही सुमो गाड़ी को पुलिस ने जांच के लिए रोका। तलाशी के दौरान गाड़ी से भारी मात्रा में गांजा बरामद हुआ। एसपी ने गांजा तस्करों के उद्भेदन के लिए बौंसी थाना अध्यक्ष को रिवार्ड देने की घोषणा की।
बौसी थाना क्षेत्र में हम लोगों को गुप्त सूचना मिली कि सुमो गोल्ड गाड़ी में कुछ गांजा जा रहा है। इसी आलोक में थाना प्रभारी बौसी के नेतृत्व में तुरंत टीम बनाकर नियमानुसार दंडाधिकारी को सूचना देते हुए अलर्ट किया गया और जांच के क्रम में एक सुमो गाड़ी पकड़ी गई। सामान्य तरीके से उस गाड़ी में कुछ नहीं था, बिल्कुल नॉर्मल थी गाड़ी वो, लेकिन चूंकि सूचना पक्की थी इसके आलोक में गहन जांच की गई गाड़ी की, तो गाड़ी में कई तहखाना टाइप बना हुआ है। गाड़ी के साइड में, गाड़ी के डिक्की में, सीट के पीछे, सभी जगह छोटे से लेकर बड़े साइज के काट काट कर अंदर बनाए हुए बॉक्स। उस बॉक्स में छोटे बड़े हर साइज़ का 3 साइज़ का पैकेट बना बनाकर कुल 115 किलो गांजा बरामद किया गया है।
Munger पुलिस अधीक्षक लिपि सिंह के निर्देश पर शुक्रवार को प्रॉपर्टी डीलर के घर छापेमारी में अवैध हथियार बरामद किया गया। एसपी लिपि सिंह ने बताया कि कासिम बाजार थाना अंतर्गत नवटोलिया बिंदवारा निवासी सावन देवा के घर अवैध हथियार रखने एवं अपराधियों के जामवाड़े की सूचना मिली थी।
जिसके बाद छापेमारी के लिए विशेष टीम का गठन किया गया। शुक्रवार को पुलिस ने छापेमारी के दौरान सावन देवा के घर से 2 डबल बैरल बंदूक, 2 देसी कट्टा और 10 गोलियां बरामद की। एसपी हरिशंकर कुमार के नेतृत्व में गठित टीम में कासिम बाजार थाना अध्यक्ष शैलेश कुमार, जमालपुर थाना अध्यक्ष रंजन कुमार और जिला सूचना इकाई की टीम शामिल थी। छापेमारी के बाद पुलिस गिरफ्तार अभियुक्त सावन देवा की आपराधिक इतिहास खंगालने में जुट गई है। साथ ही पुलिस इसके नेटवर्क से दूसरे लोगों की संलिप्तता की भी जांच कर रही है। बता दें कि कासिम बाजार थाना अध्यक्ष को गिरफ्तार अभियुक्त के खिलाफ शीघ्र आरोप पत्र समर्पित करने और स्पीडी ट्रायल चलाने का निर्देश दिया गया है।
गुप्त सूचना के आधार पर एक इंफॉर्मेशन मिली कि जो नवटोलिया बिंदवाड़ा है वहाँ पर एक घर में अपराधियों का जमावाड़ा होने की सूचना तथा उनके पास भारी मात्रा में हथियार है, इस तरीके का हम लोग को इन्फॉर्मेशन मिला। उसके बाद एएसपी सदर की टीम के द्वारा, जिसमें कासिम बाजार, जमालपुर और जिला सूचना इकाई के जो टीम मेंबर्स हैं उनके द्वारा उस घर में रेड की गई। तो वो जो घर है वो एक भू माफिया है सावन देवा, जो कि नवटोलिया बिंदवाड़ा का रहने वाला है और अभी और वो उस पर जो है लैंड ग्रैबिंग के पूर्व में भी केसेस दर्ज हो रखे हैं। और इसका एक मोडस ऑपरेंडी है कि हथियार ले जा कर के जो है लोगों को डराता है स्पॉट पे जा कर के। तो उसके घर से जो है दो जो है हम लोग को बंदूक मिली है और दो देसी कट्टा मिला है तथा 5 जो है बंदूक की गोलियां हैं और 5 जो है 315 बोर राइफल की गोलियां हैं। तो उसने कन्फेशन में बताया है कि वो जो है जो ज़मीन पे कब्जा करवाता है डरा धमका करके, और ऐसा जैसा कि इन्वेस्टिगेशन में आ रहा है कि इसको कुछ महत्वपूर्ण लोगों का संरक्षण भी प्राप्त है और हम लोग उस बिंदु पे आगे जो है कार्रवाई करेंगे। और क्योंकि इस तरीके का क्रिमिनल है और लैंड माफिया होना और पब्लिक में जो इस तरह से फायरिंग करके दहशत फैलाना, तो इसके लिए निर्देश दिया गया है कि शीघ्र इसमें आरोप पत्र जो है समर्पित किया जाए और उसका स्पीडी ट्रायल कराया जाए।
वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
जी हां, अब आपके शहर bhagalpur में विश्व स्तरीय पढ़ाई की सुविधा पहली बार। GD Goenka public school, CBSE curriculum, nursery से 7th तक की पढ़ाई, centralised air condition campus, AC bus with GPS and CCTV। चाहे आवासीय हो या डे स्कॉलर, बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए पढ़ाई के साथ साथ योग, खेल, कला और ई लाइब्रेरी भी। हमारा पता है GD Goenka public school, Jichho, Bisanpur, Bhagalpur. Contact number 7672800010। Admission is going on.
Cancer से डरे नहीं, कैंसर से संघर्ष करें और साहस रखें। सही समय और सही जगह पर इलाज करवाने से आप इस संघर्ष में हमेशा आगे रहेंगे और इस संघर्ष में आपके साथ है भारत विख्यात हॉस्पिटल समूह नारायणा हेल्थ। ज़्यादा जानकारी के लिए कॉल करें 9199446571। याद रहे 9199446571। नारायणा हेल्थ।
ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। bhagalpur नाथनगर स्टेशन प्लेटफॉर्म संख्या 1 पर एक युवक ने ट्रेन के आगे कूदकर आत्महत्या करने का प्रयास किया, लेकिन वहां मौजूद लोगों ने किसी तरह युवक को बचा लिया। घटना में युवक आंशिक रूप से घायल हो गया। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि पश्चिम से पूर्व की ओर जा रही मालदा इंटरसिटी ट्रेन के आगे अचानक युवक ने छलांग लगा दी। घटना के बाद रेलवे स्टेशन परिसर में अफरा तफरी मच गई। वहीं घायल की पहचान नहीं हो पाई है। घायल युवक को स्टेशन मास्टर के द्वारा इलाज के लिए bhagalpur रेलवे अस्पताल में भर्ती कराया गया है। bhagalpur रेलवे स्टेशन भवन के सामने का पार्किंग शुक्रवार को लोहिया पुल के नीचे शिफ्ट हो गया। वहीं पार्किंग शिफ्ट होते ही ऑटो चालकों ने विरोध जताना शुरू कर दिया। ऑटो चालकों का कहना है कि नई जगह पर पैसेंजर मिलने में काफ़ी परेशानी होगी, जिसको लेकर ऑटो चालकों ने जिला प्रशासन से स्थायी पार्किंग स्टैंड बनाने की मांग की है। दरअसल स्टेशन परिसर को पूरी तरह से फ्री पार्किंग जोन बनाने के उद्देश्य से स्टैंड को हटाकर दूसरी जगह शिफ्ट किया गया है। यात्रियों को स्टेशन परिसर जाने में हो रही परेशानियों के कारण रेलवे प्रशासन ने यह निर्णय लिया है।
bhagalpur जंक्शन के कार पार्किंग में हम लोग बरसों से कार लगाए हुए आ रहे हैं। वहाँ पे आज जो है हम लोगों को उस जगह से दूसरे जगह दिया जा रहा है, जो कि यात्री का वहाँ पे आगमन नहीं है, असुरक्षित है जगह वहाँ पे सही है नहीं, असामाजिक तत्व के लोग वहाँ पे हैं, रहते हैं, जो कि हम लोगों को भय लगता है।
असामाजिक तत्व है, इतना महंगा गाड़ी है।
एक तो यहाँ पे रोज़गार नहीं है, हम लोग ड्राइवरी करके बाल बच्चे का भरण पोषण करते हैं, बहुत कष्ट से बच्चे को शिक्षा देते हैं, और आज हम लोगों के प्रति इतना ही पेट में मार जो पड़ रहा है कार पार्किंग वाले के तरफ से, जीआरपी के तरफ से, आरपीएफ के तरफ से, हम लोगों को ये कहा जाता है कि आप लोग जो है उल्टा पुल के नीचे मस्जिद के बगल में सब्जी मंडी के पास चले जाइए।
ज्ञान, बुद्धि और विद्या की देवी मां सरस्वती की आराधना में शुक्रवार को भी श्रद्धालु भक्ति भाव में लीन रहे। इस दौरान लोगों में खासा उत्साह देखा गया। वहीं कई शिक्षण संस्थानों की प्रतिमा को गंगा घाट में विसर्जित कर दिया गया, जबकि जिले भर में स्थापित मां सरस्वती की वंदना में श्रद्धालु जुटे रहे। वहीं कई जगहों पर सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया। bhagalpur जिला शिक्षा पदाधिकारी मधुसूदन पासवान शुक्रवार को सेवानिवृत्त हो गए। इस अवसर पर विभाग की ओर से विदाई सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। शिक्षा विभाग के अधिकारी और कर्मचारी ने रिटायर्ड do को सम्मानित किया, साथ ही उनके द्वारा किए गए कार्यों की प्रशंसा की। वहीं bhagalpur जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा महाविद्यालय अस्पताल के ऑडिटोरियम में विदाई समारोह का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में मेडिकल कॉलेज अस्पताल के टीबी एवं चेस्ट विभाग के विभाग अध्यक्ष सह वरीय फिजिशियन डॉक्टर डीपी सिंह को सम्मानित किया गया। डॉक्टर डीपी सिंह के रिटायर होने पर अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर आरसी मंडल, प्राचार्य डॉक्टर हेमंत सिन्हा, डॉक्टर हेमशंकर शर्मा समेत कई चिकित्सकों ने डॉक्टर सिंह द्वारा चिकित्सा के क्षेत्र में दिए गए योगदान की सराहना की। वहीं doctor Shantanu Ghosh, doctor JP Sinha और विनय कुमार ने डॉक्टर डीपी सिंह के 37 वर्षों के कार्यकाल की चर्चा की।
मौके पर डॉक्टर रेणुवाला सिंह समेत कई चिकित्सक और मायागंज अस्पताल के कर्मी मौजूद रहे। वहीं तिलकामांझी bhagalpur विश्वविद्यालय के सीनेट सदस्य बलराम सिंह को विदाई दी गई। बलराम सिंह के सेवानिवृत्त होने पर विश्वविद्यालय के प्रति कुलपति professor Ram Yatan Prasad, DSW doctor Yogendra Mahato और TMBU के कर्मचारियों ने कार्यक्रम आयोजित कर सीनेट सदस्य को सम्मानित किया। प्रतिकुलपति ने कहा कि स्वागत और विदाई प्रकृति का नियम है, जबकि DSW doctor Yogendra Mahato ने बलराम सिंह को उपहार भेंट किया। मौके पर मनीष, सुदर्शन समेत कई कर्मी मौजूद थे। इधर BRC Sanhola में प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी शिवशंकर सिंह को विदाई दी गई। मौके पर प्रखंड विकास पदाधिकारी अरविंद कुमार और प्रखंड के शिक्षकों ने शिक्षा पदाधिकारी को अंग वस्त्र देकर सम्मानित किया। वहीं प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी शिवशंकर सिंह ने सभी का आभार प्रकट किया और प्रखंड में शिक्षा के प्रचार प्रसार पर जोर दिया। bhagalpur के स्थानीय होटल में शुक्रवार को मेरठ इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी द्वारा राष्ट्रीय स्तर के विशाल रोजगार मेले के विषय पर प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। इस दौरान मेरठ इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के बिहार एवं झारखंड प्रदेश रोजगार मेला प्रभारी प्रोफेसर मोहम्मद इकबाल ने बताया कि बिहार प्रदेश में बेरोजगार अभ्यर्थियों को रोजगार का अवसर उपलब्ध कराने के लिए सेवा योजन विभाग उत्तर प्रदेश, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय उत्तर प्रदेश सरकार, नेशनल करियर सर्विस भारत सरकार और मेरठ इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के संयुक्त प्रयास से राष्ट्रीय स्तर का विशाल रोजगार मेला 8 फरवरी 2020 को MIT में आयोजित किया जाएगा, जिसमें 90 से अधिक नेशनल एवं मल्टीनेशनल कंपनियां शामिल होंगी, जहां लगभग 3500 से अधिक नौकरियां दी जाएगी, जिसमें डिप्लोमा, बीटेक, ITI और सभी ग्रेजुएट अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में professor Shubham Chaurasia, professor Abhishek Kumar, press प्रवक्ता अजय चौधरी सहित कई लोग मौजूद रहे।
रोजगार मेला राष्ट्रीय स्तर के रोजगार मेला प्रभारी बिहार एवं झारखंड प्रदेश। bhagalpur में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मेन पर्पस है कि हम मेरठ के अंदर Meerut institute of technology Meerut, जो आनंद विहार से 1 घंटे का रास्ता है, नेशनल हाईवे 58 पर ये कॉलेज है और उसी कॉलेज के अंदर सेवा योजन विभाग उत्तर प्रदेश, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय Uttar Pradesh, national career service Bharat सरकार, इन सभी के तत्वाधान से हम एक राष्ट्रीय स्तर का रोजगार विशाल रोजगार मेले का आयोजन 8 फरवरी 2020 को एक दिवसीय किया जा रहा है।
देवघर चानन मुख्य मार्ग स्थित सिलजोरी मोड़ के समीप गुरुवार की रात बाइक सवार 3 झपटमार ने दिल्ली से वापस घर लौट रहे मजदूर का बैग छीन लिया। दरअसल बिरनिया पंचायत स्थित गोबडी गांव का रूपक कुमार राय अपने पिता के साथ जसीडीह रेलवे स्टेशन से घर लौट रहा था। इसी क्रम में ब्लैक पल्सर पर सवार 3 झपटमारों ने ओवरटेकिंग कर रूपक के हाथ से बैग छीना और चानन की ओर भाग निकला, जिसके बाद इसकी सूचना चांदन थाना प्रभारी को फोन से दी गई। सूचना मिलते ही थाना अध्यक्ष नीरज तिवारी ने दलबल के साथ झपटमार का पीछा कर MMKG उच्च विद्यालय के समीप 2 झपटमार को दबोच लिया।
जबकि एक भागने में सफल रहा। पकड़े गए झपटमार की पहचान नावाडीह निवासी कुलदीप कुमार यादव एवं देवघर निवासी प्यारे कुमार तांती के रूप में हुई है। थानाध्यक्ष ने बताया कि गिरफ्तार युवक की तलाशी ली गई, जिसमें युवक के पास से 2 मोबाइल फोन, एक ब्लेड एवं फाइटिंग रिंग बरामद किया गया। bhagalpur नाथनगर प्रखंड परिसर स्थित श्री राम प्रीतेश्वर धाम मंदिर से शुक्रवार से शुरू हो रहे महाविष्णु यज्ञ को लेकर भव्य कलश शोभा यात्रा निकाली गई। शोभा यात्रा का नेतृत्व पंडित अशोक शास्त्री ने किया। इस दौरान हजारों की संख्या में श्रद्धालु सिर पर कलश लेकर मोहनपुर गंगा घाट पहुंचे, जहां से गंगा जल भरकर गाजे बाजे एवं घोड़े के साथ श्रद्धालु पूरे प्रखंड परिसर का भ्रमण करते हुए यज्ञ स्थल पहुंचे। इस दौरान पूरे क्षेत्र का माहौल भक्तिमय बना रहा। मौके पर युवा चेतना क्लब के अध्यक्ष डॉक्टर अशोक कुमार आलोक, जितेंद्र कुमार जीतू, व्यास वेद, निर्मल सरन, भगीरथी देवी सहित काफी संख्या में श्रद्धालु मौजूद थे। और अंत में चलते चलते एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। जिले भर में दिखा बैंक बंदी का असर, 300 करोड़ का कारोबार प्रभावित, कर्मियों ने जमकर किया प्रदर्शन। bhagalpur में शनिवार से शुरू होगा 2 दिवसीय अंगिका महोत्सव, देश भर के शिक्षाविद और धार्मिक गुरु करेंगे शिरकत। जिलाधिकारी प्रणब कुमार ने सरकारी योजनाओं की गिनाई उपलब्धि, कहा जल्द मिलेगा शहरवासियों को जाम से निजात। Banka पुलिस को मिली बड़ी सफलता, 115 किलो गांजा के साथ 3 तस्कर गिरफ्तार। और Munger पुलिस ने प्रॉपर्टी डीलर के घर मारा छापा, भारी मात्रा में अवैध हथियार और गोली बरामद। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।